नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का कृषि हब यूट्यूब चैनल पे। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं कि गेहूँ में आपको कब कब सिंचाई करनी चाहिए, गेहूँ की बुआई के बाद पहला पानी कब चलाना चाहिए, दूसरा पानी कब चलाना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि इस गेहूँ में दूसरा पानी चल चुका है और गेहूँ काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो इस पर हम लोग पूरा डिटेल में बात करेंगे। वीडियो छोटी सी है लेकिन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन फुल होने वाली है। आप सभी किसान भाइयों से विनम्र आग्रह है कि प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे रेड कलर का बटन होगा, उसे सब्सक्राइब करके बगल में घंटे को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप सभी किसान भाइयों को उसका फ़ायदा मिलता रहे। क्योंकि कृषि हब यूट्यूब चैनल पे आप सभी किसान भाइयों को कृषि से रिलेटेड सभी जानकारियाँ मैं देता रहता हूँ टाइम टू टाइम। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता होना चाहिए कि गेहूँ की बुआई होने के बाद, गेहूँ की बुआई होने के 25 दिन बाद आप लोग गेहूँ में पानी चला सकते हैं, 25 से 30 दिन बाद, ठीक है। ये मैटर करता है कि आपका ज़मीन किस प्रकार था बुआई के समय पे। उससे पहले भी एक दो दिन पहले भी आप चला सकते हैं, लेकिन जो सही टाइम होता है 25 दिन होता है। और दूसरा पानी कब चलाना चाहिए, सभी किसान भाइयों का बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे कमेंट आता रहता है कि दूसरा पानी गेहूँ में कब चलाना चाहिए। पहला पानी के बारे में तो मैंने बता दिया। दूसरा पानी आपको गेहूँ की बुआई के पचहत्तर दिन बाद आपको चलानी चाहिए। और पहले पानी के बाद अगर पहला पानी आपने चला दिया है तो आप सभी को पता होगा कि अब दूसरे पानी का इंतज़ार है सभी किसान भाइयों को, और बारिश का भी इंतज़ार कर रहे हैं कुछ किसान भाई, जहाँ पे उन्हें पहले पानी के बाद जो सिंचाई करने का टाइम होता है, पहले पानी के पचास दिन बाद आप लोग दूसरे बार आप लोग सिंचाई कर सकते हैं। तो मोटे तौर पे आपको बता दूं, बुआई के 25 दिन बाद आप लोग पहली सिंचाई कर सकते हैं और बुआई के 75 दिन बाद आप लोग दूसरी सिंचाई कर सकते हैं। अगर आपने पहली सिंचाई कर रखी है तो उसके 50 से 55 दिन बाद आप लोग दूसरी सिंचाई भी कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार का रेशियो रहता है सिंचाई का। तो गेहूँ में अगर इस प्रकार आप लोग सिंचाई करेंगे तो आपकी गेहूँ की पैदावार और फसल की जो भी गुणवत्ता होगी बहुत ही अच्छी खासी होगी। और गेहूँ में कौन सी दवाओं का छिड़काव करना चाहिए, सब कुछ मैंने अपने इस कृषि हब यूट्यूब चैनल पे आपको बता दिया है। तो उन वीडियोस को आप लोग जाकर ज़रूर देखिएगा। अगर आप सरसों की खेती करते हैं तो उसके बारे में भी बताया है कि सरसों की खेती में जो आपके पौधे में जो फूल लग जाते हैं, फूल को कैसे रोका जाता है, फल को कैसे अच्छा बनाया जाए, उपज कैसे बढ़ाया जाए, गेहूं का पैदावार दोगुना कैसे किया जाए, सारी वीडियोज़ मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। तो कृषि हब यूट्यूब चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटे को प्रेस कर लीजिएगा इसी प्रकार की अपडेट को पाने के लिए। तो चलिए किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान।